दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, अगर आपने देश के सबसे बड़े बैंक SBI यानी भारतीय स्टेट बैंक से MCLR यानी सीमांत लागत आधारित ब्याज दर, जिसको कि अंग्रेजी में marginal cost of funds based lending rate कहते हैं, के आधार पर लोन लिया है तो आपके लिए अच्छी खबर है। दरअसल बैंक ने MCLR में शून्य दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत से लेकर के शून्य दशमलव एक शून्य प्रतिशत तक की कटौती की है। हालांकि ये कटौती तीन महीने तक के लोन पर ही लागू है। तो इस कटौती के बाद तीन महीने तक का लोन छह दशमलव छह पांच प्रतिशत सालाना ब्याज के आधार पर मिलेगा और ये जो ब्याज दर है वो बैंक के ईबीआर के बराबर आ गया है। आपको बता दूं कि बैंक अभी जो लोन देता है वो ईबीआर या फिर RLLR के आधार पर देता है। ईबीआर मतलब एक्सटर्नल बेंचमार्क LendingRate और RLLR मतलब RepoLinkedLendingRate. पिछले साल से बैंक ईबीआर या RLL के आधार पर ब्याज ये लोन दे रहा है, जबकि इससे पहले MCLR के आधार पर लोन दे रहा था बैंक। तो SBI के इस फैसले के बाद, इस कटौती के बाद home loan, personal loan, auto loan समेत सभी तरह के लोन सस्ते हो जाएंगे। जो नई ब्याज दर है वो 10 जुलाई से लागू होगी। और आपको बता दूं कि इससे पहले जून महीने में भी SBI ने MCLR में शून्य दशमलव दो पांच प्रतिशत की कटौती की थी। और जहां तक बात ईबीआर या फिर RLLR की है तो बैंक ने 1 जुलाई से ईबीआर और RLLR में शून्य दशमलव चार शून्य प्रतिशत की कटौती की है। तो जो नया ईबीआर है वो सात दशमलव शून्य पांच प्रतिशत सालाना से घटकर छह दशमलव छह पांच प्रतिशत सालाना हो गया है और जो नया RLLR है वो छह दशमलव छह पांच प्रतिशत सालाना से घट करके छह दशमलव दो पांच प्रतिशत सालाना हो गया है। SBI का कहना है कि इस इस, इस लोन में ब्याज दर की कटौती के बाद बाजार में उसका लोन सबसे सस्ता हो गया है। तो दोस्तों, SBI के लोन ग्राहकों के लिए अच्छी खबर है जिन्होंने MCLR के आधार पर लोन लिया है। तो आज इतना ही, नमस्कार।